हेलो दोस्तों, welcome to ride with engineers. आज हम देखेंगे plum concrete किसे कहते हैं। तो बात करें plum concrete की, तो plum concrete is a normal concrete mix with a large size of stone up to 300 mm and insert filler. मतलब यहाँ सिंपल आप समझिए, जो जो हम लोग ये ऐसा कंक्रीट मिक्सचर होता है फिलअप करने के लिए 300 mm तक के स्टोन साइज़ को हम लोग डालते हैं एग्रीगेट साइज़ के, ठीक है। बात करें plum concrete किसे कहते हैं, 160 mm से अधिक का एग्रीगेट है ना, तो इसे प्लम कहते हैं, एग्रीगेट को ही प्लम कहते हैं। और इस एग्रीगेट का अगर हम लोग कंक्रीट में यूज कर रहे हैं तो plum concrete. अब बात करते हैं कहाँ यूज करते हैं, कहाँ क्या, ये सब चीज़ें अभी हम लोग डन करते हैं। चलिए, इसका एक्चुअली में यूज कब किया गया, यूज कब किया गया और यूज कहाँ किया जाता है, ये सब देखेंगे। लेकिन आप इतना समझिए ना कि अगर पीसीसी, इसका यूज़ पीसीसी में आरसीसी में नहीं करते हैं, तो पीसीसी का ना ये 30% तक का कॉस्ट को घटा देता है इसका यूज करने से। अभी बात कर ले पर्पज़ ऑफ plum concrete, मतलब इसका क्या ज़रूरत पड़ा कि हमें plum concrete की ज़रूरत पड़ गई। तो सबसे पहला बात करें तो plum concrete का यूज़ ना फाउंडेशन ऑफ फुटिंग में करते हैं, ठीक है, फाउंडेशन ऑफ फुटिंग के पीसीसी के लिए, ठीक है, इतना याद रखिए एक चीज़। सेकंड चीज़ की, अगर एक ऐसा पीसीसी हो रहा है जहाँ पे थिकनेस बहुत ज़्यादा है, यानी मैसिव कंक्रीट है, उसके हम लोग कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए हम लोग plum concrete का यूज करते हैं। तीसरे की बात करें कि जैसा कि हम बोले थे सेकंड पॉइंट में कि मास मास कंस्ट्रक्शन के लिए इसका जहाँ पे पीसीसी होता है वहाँ पे यूज होता है, जैसे ब्रिज, ग्रेविटी डैम, सबसे ज़्यादा ग्रेविटी डैम में यूज किया जाता है। साइड स्लोप, आपका कहीं पर भी आप गए होंगे रोड वगैरह पे ध्यान दिए होंगे तो साइड स्लोप में बड़ा बड़ा बोल्डर 300 mm तक का दिया जाता है, तो इसे plum concrete के नाम से ही जानते हैं, ठीक है। साइड स्लोप को मेंटेन करने के लिए आप देखे होंगे, ठीक है। बात अभी बात कर ले, एक एग्जांपल ले लेते हैं कैसे साइड पे इसका यूज करते हैं। एक एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसका हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं, देखिए जैसा कि हम साइड स्लोप का ही बता रहे हैं ना, तो इसी में एक एग्जांपल दे दे रहे हैं। अगर साइड स्लोप बहुत ज़्यादा है, यानी स्लोप बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण हम लोग सैंड फिलिंग नहीं कर सकते हैं। अगर हम सैंड फिलिंग करेंगे तो जाहिर सी बात है वो कोलैप्स हो जाएगा, तो इसीलिए हम लोग उसके फिलिंग के लिए बोल्डर का यूज करते हैं। तो बो वो बोल्डर जो होता है वो 300 mm तक का होता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं plum concrete. और कंक्रीट उसके ऊपर कंक्रीट डाल देते हैं तो वो हो गया plum concrete. आप देखे भी होंगे आपको अभी फिगर में दिखा दिया जाएगा क्या होता है।
जैसा कि आप देख सकते हैं साइड स्लोप के लिए हम लोग बोल्डर जो 300 सौ mm का है, इसका यूज़ करते हैं और इसके बाद हम लोग कंक्रीट कर देते हैं।
How to calculate plump concrete, ठीक है। इसका पर्पस क्या होता है? सरफेस को लेवल करना। पीसीसी का ही पर्पस होता है भाई, सरफेस को लेवल करना। तो ज़ाहिर सी बात है plum concrete जो यूज होता है पीसीसी में, तो ज़ाहिर सी बात है लेवल को सरफेस, सरफेस को लेवल करने के लिए यूज करते हैं। सो देखिए इसमें क्या होगा ना, अगर जो कंक्रीट हम लोग यूज करेंगे plum concrete में, तो इसमें एक चीज़, जैसे कोई भी वॉल्यूम होगा ना, वॉल्यूम का सिक्सटी परसेंट जो यूज करेंगे ना वो कंक्रीट होना चाहिए और फोर्टी परसेंट बोल्डर, बोल्डर यानी वही plum aggregate. तो एग्रीगेट इस ये पीसीसी है तो पीसीसी आपको पता होना चाहिए कि एम ट्वेंटी से नीचे ग्रेड के जितने भी होते हैं, M five, M seven point five, M ten, M fifteen, ये सभी क्या होते हैं पीसीसी के अंडर में आते हैं। M twenty as per I S चार सौ छप्पन दो हज़ार के अनुसार एम ट्वेंटी ग्रेड या उससे हायर ग्रेड आ जाते हैं हमारे आर सी सी में। और ये भी याद रखें जो एम ट्वेंटी ग्रेड है वो नॉमिनल मिक्स ग्रेड है। बात करें सेकंड पॉइंट की, जो plum concrete है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो plum concrete है वो नाइन्टी एम एम थिकनेस से अधिक नहीं होना चाहिए लीड, ठीक है, ये याद रखो। यू के और इसका I S code चार सौ छप्पन दो हज़ार, I S code याद रख सकते हैं, I S code से इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, लेकिन हम इसमें पूरा कवर कर दिए हैं, तो I S code अपना याद कर लेना, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट हम पॉइंट देखते हैं। अब बात करते हैं प्रोसेस ऑफ plum concrete. अब बात करते हैं प्रोसेस ऑफ plum concrete, चलिए देखते हैं इसे भी। There are seven step in plump concrete, मतलब सात स्टेप हैं जो plum concrete करने के लिए करना पड़ता है। सबसे पहला होता है level and cleaning the surface. जो पहला, अगर हम जहाँ पे कंक्रीट कर रहे हैं पहले उसको लेवलिंग कर लेंगे, अगर मट्टी से लेवल कर लेंगे या उस सरफेस को क्लीन कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि आपको पता ही होगा कि जो हमारा कंक्रीट है, जो हमारा कंक्रीट होता है वो मट्टी में अच्छे से नहीं बैठता है, एडेशन नहीं हो पाता है, तो उसीलिए हम लोग पहले उसे क्लीन कर देंगे, क्योंकि जो डस्ट होता है ना, डस्ट, डस्ट के कारण नहीं हो पाता है, तो उसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे फिर, ठीक है। सेकंड जो है वेटिंग द सरफेस. सरफेस जहाँ पे कंक्रीट करने वाले यानी जो पीसीसी करने वाले उस एरिया को पहले वेटिंग यानी धो धो लेंगे पानी से अच्छे से, ताकि वही, वही सेम प्रोसेस है कि धुलने से क्या होगा कि डस्ट जो हमारे हैं वो सब हट जाएँगे, ठीक है।
पॉइंट है मटेरियल इंस्पेक्शन में ये है कि जो हमारा बोल्डर है उसको एक बार चेक कर लेंगे, वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, नॉन फ्लैंक फ्लैंकी होना चाहिए। नॉन फ्लैंकी क्या होता है ये चीज़ दिखा रहे हैं, इस टाइप का बोल्डर नहीं होना चाहिए। ये भी तो साइज में इधर से अगर नापे यहाँ से यहाँ तो 300 सौ एम एम रहेगा, लेकिन ये इधर से 300 सौ एम नहीं है। तो इस टाइप के एग्रीगेट या बोल्डर को फ्लैंकी बोल्डर या फ्लैंकी एग्रीगेट कहते हैं। तो ये चीज़ का सबसे ज़्यादा ध्यान दें, इस तरह का नहीं होना चाहिए, इस तरह का है तो हटा दीजिए। ये मटेरियल इंस्पेक्शन में और क्या पॉइंट रहेगा कि it should be free from dust, ठीक है, बाय वॉशिंग प्रॉपर्ली, मतलब इसको अच्छे से वॉशिंग करने से जो बोल्डर के ऊपर भी डस्ट रहता है वो भी हट जाएगा। तो वॉशिंग और क्लीनिंग ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अब बात आ जाएगा बोल्डर प्लेसिंग। बोल्डर प्लेसिंग की बात करें तो बोल्डर जो हमारा जो प्लेसिंग करेंगे वो लेस देन डेढ़ सौ एम, जो दो बोल्डर के बीच की, अगर एक बोल्डर ये है, एक बोल्डर ये है, एक बोल्डर ये है और एक बोल्डर ये है, तो इन लोगों के बीच की डिस्टेंस जो होना चाहिए ना डेढ़ सौ से अधिक नहीं होना चाहिए। एक चीज़ का सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है और ये हमारा S S C J E में भी क्वेश्चन पूछ चुका है, जो government S S C J E का होगा इसमें भी क्वेश्चन पूछ चुका है। तो इस ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब बात करें कंक्रीट प्लेसमेंट का। Now the concrete will be pour over the boulder we slowly separate between the gaps. मतलब जो गैप हम लोग डेढ़ सौ एम दिए हैं उसमें हम लोग कंक्रीट को पोर कर देंगे। और जो हमारा नेक्स्ट जो स्टेप आएगा वो है, इसमें वो सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे। अगर जैसे जब हम लोग कंक्रीट सेपरेट करेंगे फिर बोल्डर को उस पर प्लेस करेंगे फिर कंक्रीट करेंगे, ये कंटिन्यू होता है। तो जितना हाइट दिया रहेगा, एज्यूम डेट हमारा हाइट जो है सिक्स हंड्रेड पी सी सी करना है, ठीक है, तो वहाँ पर तो हम लोग ऐसा नहीं ना करेंगे कि सिक्स हंड्रेड करना है तो सिक्स हंड्रेड में मतलब हम बिछा देंगे बोल्डर उसके बाद कंक्रीट करेंगे, नहीं, हमारा हाइट जो है थ्री हंड्रेड पहले करना है फिर थ्री हंड्रेड करना है, ठीक है। अभी जो नेक्स्ट पॉइंट है वो क्यूरिंग। जैसा कि आपको पता ही होगा क्यूरिंग मिनिमम डेज होता है सेवन डेज। इसके बाद हमारा कंक्रीट को जो हम लोग किए रहेंगे उसको सात दिन तक क्यूरिंग करना है, ये पूरा फुल स्टेप। अब कुछ बोल्डर और प्लम्स बोल्डर्स का वो देख लेते हैं स्पेसिफिकेशन कंक्रीट की। बात करें बोल्डर की, boulder use in plump concrete should be 200 से 300 एम एम, ठीक है। दो जो बोल्डर हम लोग यूज करेंगे plum concrete में 200 से 300 एम एम तक का होना चाहिए।
The plumb should have at least hundred K G per centimetre square crushing. जो हम लोग प्लम यूज करेंगे या जो बोल्डर यूज करेंगे, उस बोल्डर का जो क्रशिंग स्ट्रेंथ होगा ना, यानी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, क्रशिंग स्ट्रेंथ को हम लोग कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के नाम से भी जानते हैं, वो सौ के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट तो इतना होना चाहिए, ठीक है। थर्ड स्टेप बात करें, the concrete nominal mix should consider of aggregate up to twenty five M M, ठीक है। वो लेकिन जो कंक्रीट आएगा ना, ऐसा तो नहीं है सीमेंट और हम लोग जो बोल्डर यूज करेंगे उसके बाद हम लोग क्या सीमेंट और सैंड का मिक्सर हम लोग तो डालेंगे नहीं बोल्डर के ऊपर, उसमें जो एग्रीगेट हम लोग यूज करेंगे वो एग्रीगेट 25 एम एम से अधिक नहीं होना चाहिए। मतलब जो कंक्रीट हमारा आएगा, कंक्रीट क्या होता है, कंक्रीट हमारा किस किस चीज़ का मिक्सचर है, कंक्रीट हमारा मिक्सचर है वाटर, सीमेंट, एग्रीगेट, सैंड, तो इसे हम कंक्रीट बोलते हैं, ठीक है। और अगर कहीं पे वाटर, सीमेंट और सैंड रहता है तो इसको बोलते हैं स्लरी। तो स्लरी और कंक्रीट में बहुत डिफरेंस है। यहाँ पे हम लोग कंक्रीट बोल रहे हैं यानी उसमें एग्रीगेट है, ठीक है। तो एग्रीगेट हम लोग जो यूज करेंगे ना उस वाले कंक्रीट में, वो 25 एम एम से अधिक नहीं होना चाहिए। और उसके बाद तो बोल्डर यूज कर ही रहे हैं। द प्लम को plumb volume should not exceed forty percent of the concrete volume. जो प्लम वॉल्यूम जो होना चाहिए, जैसा कि हम इस पीछे ही बता दिए कि 60% जो होना चाहिए हमारा कंक्रीट होना चाहिए और ओनली 40% बोल्डर होना चाहिए। मतलब 60% कंक्रीट होना चाहिए, 40% बोल्डर होना चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि हम लोग बोल्डर बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं, तो ये चीज़ का आप ध्यान दीजिए, ठीक है। गैप बिटवीन प्लम यानी boulder should not should be less than डेढ़ सौ एम एम। ये हम आपको समझा दिए, जो गैप होना चाहिए दो बोल्डर के बीच में वो डेढ़ सौ एम एम से कम होना चाहिए, ऐसा नहीं है डेढ़ सौ एम एम से ज़्यादा, ठीक है। Use and application of plumb concrete, it is use to level the surface area when there is deep slope और अनइवन सरफेस। इसका यूज और इसका एप्लीकेशन है क्या एक्चुअली में, ये देखते हैं। सरफेस एरिया को लेवल करने के लिए जहाँ पर डीप स्लोप है या अनइवन स्लोप है या सॉरी अनइवन सरफेस है, उसको लेवल करने के लिए या डीप स्लोप को स्लोप बनाने के लिए, स्लोप प्रोटेक्शन करने के लिए इसको हम लोग यूज करते हैं। सेकंड जो पॉइंट है, it is use to construct the side slope for embankment. हाँ ये भी है, अगर इम्बैंक इम्बैंकमेंट है कहीं पर तो साइड स्लोप के लिए इसका यूज करते हैं। It use to level the surface of the water चैनल ले अब एक ही है, मतलब कहीं पे भी आप देखे होंगे कैनल, कैनल के जो बॉटम साइड में जान ही रहे हैं कि पीसीसी बहुत ज़्यादा लगता है बॉटम में, तो उसको भी करने के लिए इसका यूज करते हैं। बहुत सारी जगहों पे यूज करते हैं, आप भी देखे होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दें।